बिरिश्चिक्राशी वालों जै मादुर्गा जै माकारी स्वागत त्याप शवी का हमारे यूट्यूब चैनल में बिरिश्चिक्राशी वालों मित्रों कैसे हैं आप शवी उमीद करते हैं मातारानी के अशिम क्रिपासे आप शवी बहुत अच्छी होंगी और बिरिश्चिक भी नारास मत रखना आप चिछी को भी उनास मत रखना खास कर उन लोगों को मातारानी जिन लोगों का आखरी उमीद आखरी इक्षा आप ही हो मातारानी हमारी आपशे इतना ही दर्खवास है दोस्तों हो जाईए साउधान एक तरपशी आप माला माल होने वाले हैं तो वहीं दूसरी तरब शी आप कंगाल होने वाले हैं जी हाँ ऐसी इस्तती आपके जीवन में आने वाला है जी हादोस्तों जानकरे के लिए हम आप शभी को बता दी आज दो पहर तीन बसकर 45 मिनट के उपरान आपके कुंडली में एक ऐसा योग बन रही है जिससे कि आप माला माल हो जाओगी जी हरस्तों मांग लेना आपको जितना पैसा चाहिए उतना पैसा मिलेगा जी हाँ क्योंकि दोस्तों धन के देवता भगबान कुबेर महराज जी आपके घर पर धन वर्षा करने वाले हैं जी हरस्तों आपने बिलकुल सही शुना धन दौलत रूपिये पैसे से आ आपका पूरा घर भर जाएगा इतना पैसा मिलेगा जी हाँ मेरे प्यार मित्रों जानकारे के लिए हम आप शभी को बता दें ब्रह्मान के सभी देवी दिवता यहां तक मा लक्षमी जी और भगवान कुबेर महराज जी भी आपके उपर प्रसन हो चुके हैं जी हरस्तों अब आप गरीबी में दुख दरिदर्ता में बहुत जी दिये अब और नहीं जी हाँ पूरे ब्रह्मान के सभी देवी दिवता ने मिलकर एलान कर दिया है कि अब होगा आपकी राशी वालों का भाग्य उदे और मिलेगी ब्रह्मान की सबसे बड़ी खुश खबरी जी हरस् ब्रह्मान की सबसे ताकतवर राशी आपकी राशी बनेगी गी हाँ शारी दुनिया वाले इधर से उधर क्यों ना हो जाए लेकिन आपकी नसीब का लिखा कोई नहीं छिन सकता क्योंकि भगवान ने पहली से तैप करके रखा है कि आपको क्या देना है और क्या नहीं देना और याद रखिएगा भगबान जो भी देते हैं वो अपने जोली में से निकाल कर देते हैं किसी को जलने से और ना जलने से कोई फर्क नहीं पड़ता है जी हलोस्तों बस आप अपने कर्म अच्छे रखिए अभी तो आपकी सुर्वात है आगे आगे देखते जाओ आपकी ज चलते हैं उन्हें एक बात कह दो कि अभी तो हमारी शुर्वात है आगे आगे देखते जाना हमारी जिल्गी में क्या क्या होता है घमंड मत करना क्योंकि घमंड भगबान का आहर होता है जी हाँ अगर आपके अंदर घमंड एहंकार उत्पन होने लगी तो समझ जाना आप बरबाद होने के रास्ते पर चल पड़े हो। क्योंकि घमंड ने अच्छे अच्छों को बरबाद कर दिया है। जी हां। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और नीचे कमेंट बॉक्ष में कहिएगा गुरुजी आपने एकदम सही कहा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बिरिश्चिक राशी बालों जानकारी के लिए हम आप शवी को बता दें। आज दो पहर तीन बजकर पैदालिस मिनट के उपरांत आप शवी के जिवनकाल में धन दौलत की बेसुमार बरसात होने वाली है। जी हरोस्तों कहने का तादपर है। आज के दिन चारों दिशाओं से धन आने की पूरी संभावना बन नहीं है। जी हां क्योंकि दोस्तों आज का दिन बिसेस रहने वाला है। किसी महदपुर्ण लोगों के साथ शंपर्ग बनेंगे जो की आप के लिए फाइदे मंद सावित होंगे। जी हां शांती से दिन वैतित होगा लेकिन नकरात्मक प्रविर्थी के लोगों से दूरी बना कर रखें। तो ये आप के लिए बहतर होंगे। जी हां। देखी दोस्तों, एक बात आप अपने जीवन में हमेशा याद रखिएगा। उन लोगों के साथ रहिए जिनकी तबियत खराब है। लेकिन उन लोगों के साथ कभी मत रहिए जिनकी नियत खराब है। जी हां। क्योंकि तबियत ठीक हो शकता है। लेकिन नियत कभी भी ठीक नहीं हो शक्ता और ऐसे लोगों को भगवान कभी भी माफ नहीं करते हैं और वो लोग नाहीं अपने जीवन में कभी आगे बढ़काते हैं जी हाँ देखिये रोस्तों शितारी कहती हैं आज का दिन आप के लिए अकासमात लाब दिलाने वाला रहेगा जी हाँ पर इजनों की सलहा आप के लिए बहुत काम आएगी स्वास्ते में चल रही समस्याओं के लिए बिलकुल धिल ना दिखाएं नहीं तो कोई बड़ी समस्या खड़ी हो शकती है इस बात का ध्यान रखियेगा कोई कानूनी मामला यदि लंबे समय से दबा हुआ था तो बहा आज फिर से उभर सकता है जी हाँ दोस्तों अगर आप शमय पर सावधान और शतर्क रहेंगे तो ये समस्या आपको परिसान नहीं कर पाएगा जी हाँ वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपके दिन्चरया के लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए निस्संकोच आगे बढ़ने के लिए रहेगा जी हाँ बिना रुकावट के आज आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे बड़ी बड़ी सफलता बड़ी बड़ी तरक्की हाशिल करेंगे जी हाँ घर परिवार में सलस्य एक दुश्रे के करिब आएंगे और शंबंधों में घनिष्टता आएगी किसी भूमी भवन आरी के मामलों में समस्या आएगी आप अपने काम काच पर पूरा फोकश बनाए रखें नहीं तो कोई गलती हो शकती है दामपत्य जीवन में यदि कुछ समस्या आपको लंबे समय से परिशान कर रही थी तो वह भी दूर होंगी जी हाँ आप यदि किसी लंबे दूरी की यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो आपको उसमें कुछ समस्या जो है रुखना पड़ सकता है जी हाँ आपके कुछ विरू नहीं आप पर हावी होने की पूरी कोशिश करेंगे लेकिन वो आपके उपर हावी नहीं हो पाएंगी जी हाँ च्योंकि दूस्तों आपके उपर भगवान भोलेनाजी का हाथ है इसलिए कोई चाहा कर भी आपका बाल भी बाका नहीं करवाएगा आज का दिन आपके लिए बज़ट बना कर चलने के लिए रहेगा जी हाँ आपको एक बज़ट बना कर चलना बहतर रहेगा और आपको अपने किसी परिजन की और से कोई आवश्यक सुचना सुनने को मिल सकती है जिससे आप काफी जारा प्रसन रहेंगे जी हाँ आपको अपने डेली रूटीन में बदलाव नहीं लाना है नहीं तो समस्या हो शकती है जैसा पहले से चल रहा है अभी वैसा ही चलता रह आपको किशी भी प्रकार की उश्मे छड़खानी इधर उधर नहीं करना है जी हाँ नहीं तो समस्या हो शकती है यदि आपने किसी को धन उधार देने का सोच विसार किया है तो उससे उधार ना दे नहीं तो समस्या हो शकती है शब को साथ लेकर चलने की कोशिश में आप क आब्याब रहेंगी जी हाँ विपक्ष के शुक्रीता बनी रहेगी आप महनत और लगन से आगे बढ़ेंगी कामकार्ज में आप कोई एहम जिम्मेदारी किसी को ना दे नहीं तो समस्या हो शकती है राजनिती में कारिषत लोगों को उनके कामों से एक नई पहचान मिलेगी जी हा रोस्तों वही रोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपके दिनशर्या के लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए कला कोशल में शुरहार लेकर आएगा विभिन शेत्रों में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे और आपके कामों में तेजी आएगी आपको कि किसी संपती का शौदा करती शमी उसके चल अचल पहलों को श्वधंता शेट जासना होगा जी हाँ और किसी विप्रित परिस्तिती में आप ध्यारी मना कर रखें तो ये आप के लिए बैतर रहेगा जी हाँ बिध्यार्थियों रहें यदि किसी परिक्षा को दिया था तो वहाँ आज उसके परिणाम आ सकती है और आप अपने गुरुजनों की मदद से आगे बढ़ेंगे किसी सरकारी योजना का आपको पूरा लाग मिलेगा और आप उसका पूरा लाग उठाएंगे जी हाँ माता पिता आपको जो है धार्मी क्यात्रा पर लेकर जा सकती है जी हलोस्तों जिसमें आपको बहुत जाला खुशी होगी और वहाँ पर आपको मानशिक सांते मिलेगी जी हाँ दोस्तों लेकिन अपनी सोच को हमेशा सकरात्मक बनाए रखें हमेशा पॉजिटिव रखें क्योंकि शारा खेल सोच का ही है जिस तरह से आप सोचते हैं उसी तरह से कारी करती हैं दिन आपके लिए उतार चड़ाव शिभरा रहेगा लेकिन फिर भी आज आपको अ अपने भविश्य के लिए बचा कर रखें क्योंकि यही बचा हुआ धन मुशिबत में काम आएगा आज साम तीन दस बजे के बाद पैतरिक संपती संबंधित विवाद में आज आपको जित मिलने से आज आप प्रसन रहेंगी जी हाँ रोस्तों कुल मिलाकर आज के दिन भागी के दरिश्टी कौन से शमय अच्छा रहने वाला है धार्मिक और समाजी कारिकर्मों से चुड़ने का अच्छा मौका मिलेगा जिससे आपकी साख शारों और फैलेगी और आप किसी परिजन की सेहत को लेकर थोड़े बहुत परिशान तो उनसे भी आज आपको छोड़कारा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है जी हाँ दोस्तों आप अपनी बुद्धी और विवेक से किसी निर्णय को लेकर लोगों को हैरान कर सकती है और शभी का दिल जितने में आज आप काम्याव रहेंगी वही दोस्तों आपके लिए जो स धीरे धीरे समापत होगी जी हाँ क्योंकि आपके खान पान की आदत आपके लिए पेट संबंदित समस्याओं लेकर आशकती है इसलिए दोस्तों खान पान में आपको शुरहार करने की जरूरत है आपके परिजन आपको कोई सलहा दे सकती है आज के दिन तो उनसे आज आज को नुकसान हो सकता है इसलिए आप किसी बाहरी व्यक्ति से सलहा मश्वार करने से बचें और आपको कामकास के मामले में आज का दिन थोड़ा कमजूर रहेगा जी हाँ दोस्तों जितना होशके खुद ही निरने लेने का प्रयाश करें और उसी पर सलने का प्रयाश करें तो आपका मन परसान रहेगा जी हाँ दोस्तों धोखा हमें तबी मिलता है जब हम एक दुसरे पर आँख मुंद कर भरुशा करती हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप धोखे का शिकार नहीं होना चाहती हैं तो खुद पर भरुशा रखें एक दुसरे पर ज्यादा डिपेंट रह ये लोग चल रही समस्याओं से आज शुड़कारा मिलेगा और आप एक दुसरे की परवाह करते नदर आएंगी जी हाँ रोस्तों आपको कुछ निजी मामलों में गंभिरता बनाए रखनी होंगी और आप शब को एक साथ सलने के लेकर कोशिश करेंगी जी हाँ रोस्तों वह आपके बहुत लंबे से नहीं पूरी हो रही थी वो एक शा आज के दिन पूरी हो शक्ती है आप यदि किसी नए काम के लिए कुछ पिराश कर रहे हैं तो आपके वहा पिराश रंग लाने वाले हैं आज के दिन जी हाँ व्यापार में आपको कोई अच्छी डिल फाइनल कर आज का दिन आपके लिए धर्ण संपती संबंधित मामलों में बहुत अच्छा रहने वाला है और आप अपनी महनत से काम करके वो सब कुछ पासकती हैं जिसकी अभी तक आपके पास कमी है जी हां रोस्तों नौकरी में कारियत लोगों की विरोधी उनकी समस्याओं को बढ़न पूरी कोशिश करेंगे लेकिन वो हावी नहीं हो पाएंगे जी हां रोस्तों आपको कुछ महत्पूर खर्चों में शम्मिलित होने के मौका मिल सकता है आज के दिन लेंदेन के मामले में आप एसपश्टता बनाए रखें किसी से भी धन उधार लेने से बचें नहीं तो ब आपके लिए बहतर होंगे नहीं तो दोस्तों आपके लिए समस्या आगे चल कर बढ़ सकते हैं जी हां दोस्तों आप अपने माता पिता के शाथ अपने दादा दादी के शाथ किसी धार्मी की यात्रा पर जा सकती हैं जिससे आपको मानशिक शांती मिलेगी आपको काफिश सिकुन मिलेगा जी हाँ दोस्तों इश्वर भक्ती पूजा पार्ट में कुछ समय जरूर दें इससे आपको नुक्षान नहीं बलकि लाब ही लाब होगा जी हाँ इससे मन आपका शांत रहेगा भगवान जी खुश होंगी और आपके पास जो भी नकरात्मक शक्तियां है बार आपके शुक समर्द ही बढ़ेगी जिससे मन आपका काफी प्रसन रहेगा जी हाँ लेकिन आज आप ध्यान रखें आपका जो विरोधी है आपका जो शत्रू है वो आज आपको कोई गलत सलहा दे शक्ता है अगर आप बिना सोचे समझे उनकी बात मान लेंगे तो आप उश पर सलेंगे तो आपको नुक्षान हो सकता है जी हाँ दोस्तों आपको शिर्प इतना ध्यान डखना है कि सुनिये सब की करिये अपने मन की क्योंकि आपको आपसे बहतर और कोई नहीं जान सकता जी हाँ दोस्तों आज का दिन आपके लिए सुक शमर्द ही लेकर आएगा जी शेयर करने से बसना होगा नहीं तो शमस्या हो शक्ती है जी हाँ दोस्तों वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दे व्यापार कर रहे लोग बड़े महनत करेंगे कड़ी महनत करेंगे तभी उन्हें अच्छे मुकाम पर पहुँच सकती है नीजी जीवन में आप ताल मेल बिठाय कर रखेंगे और किसी डिल को आज बहुत ही सोच समझ कर फाइनल करें और किसी के कहने में आकर कोई निरने नाले नहीं तो आगे चल कर आपको परिशान होना पड़ सकता है जी हाँ दोस्तों वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए चुनोतियों शेभरा रहने वाला है जी हाँ शफलता तो मिलेगे लेकिन आपको बहुत मुश्किलों का शामना करना पड़ सकता है अगर आप हार मान गए तो आप बिखर जाएंगे और अगर महनत करके आगे बढ़ गए तो आज आप निखर जाएंगे जी हाँ मौका बढ़िया है चौका मारने का शमी आ चुका है आपके आमदनी बढ़नेशी आप जो है प्रसन रहेंगे यदि कुछ कारिय में रुकावटी आ रही थी तो उससे आपका मन काफी ज्यादा परिशान रहेगा धार्मिक वा समाजिक कारिकरमों में बढ़ जड़ कर हिसा रहेंगे आप खुद को शही सावित करने की कोशिश में लगे रहेंगे लेकिन आपका कोई साथ ही आज आप से किसी बात को लेकर समस्या खड़ी कर सकता है जी हाँ दोस्तों और आपके वैक्तितप में निखार आएगा आप किसी पर भी आँख मुद कर भरोशा ना करें नहीं तो दिक्कत आपकी बढ़ सकती है वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगी आज का दिन नौकरी में कारियत लोगों के लिए शमय काफी अच्छा रहने वाला है जी हाँ खास कर जो लोग शरकारी नौकरी में हैं उनके लिए समय तो शोने पे सुहागा होने वाला है मित्रों के शाफ आप किशी पिकनिक आदिक पर जाने की योजना बना शक्ती है आपको किसी काम की अच्छे से छुटी दुरी यात्रा पर जाना पड़ सकता है यदि आप अपने भाई वहनों से कोई मदद मांगेंगी तो बहा भी आपको आसानी से मिल जाएगी और रोजगार की तलाश में इधर उधर भटक रहे लोगों को कोई अच्छी खुश खबरी सुनने को मिल सकती है शमे आपके लिए बहुत ही बढ़िया है आपको कारोबार में तरक्की मिलने से आपका मन प्रसन रहेगा रुका हुआ फुसा हुआ धन मिल सकता है लेकिन आज के दिन अगर आप किशी को धन उधार दे रहे हैं तो बहुत ही सोच समझ कर देजिएगा नहीं तो आपका धन डुब भी सकता है क्योंकि शितारे आपको शंकित दे रहे हैं कि आप जितना ज्यादा साउधान रहेंगे जितना ज्यादा अपने कामों में व्यास्त रहेंगे उतना आपके लिए ही बेटर रहेगा जी हाँ खुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए मिस्तित रूपशे फलदायक रहने वाला है और आपको रुका हुआ धन मिलने से आर्थिक इस्तती को मजबूती मिलेगी और आपके विरोधी भी आपका कुछ नहीं बिगार पाएंगी क्योंकि आपके तेज को देखकर आज वह अपशे लड़कर ही नश्ट हो जाएंगी क्योंकि आपके उपर महादेब जी की कृपादरिष्टी बनी हुई है विरोधी कोई शत्रू आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा जी हाँ दोस्तों आज आप यदि किसी यात्रा पर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो उसमें माता पिता से सलहा मश्वारा अवश्य करें आपको आज दिल और धिमाग दोनों को सोच समझ कर ही कुछ योदना को बनाना बैतर रहेगा जी हाँ कई बार आप जल्दबाजी में हडबड़ी में आकर कोई गडबड़ी कर देते हैं कोई गलत फैसला ले लेते हैं जिनका खम्याजा आपको आगे चलकर दिक्कत होता है ऐसे सिच्वेशन में आपको दिल और दिमाग से सांती से सोच समझ कर ही काम करना बेटर अगर आपको समझ नहीं आ रही है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उस समय आप शब कुछ भगबान पर सोड़ दिजिए बस मन को शांत रिखिए एकांत समय में जाकर एकांत जगा में जाकर समय वैतित करिए ये आपके लिए बैटर रहे जी हाँ दोस्तों दिन आपके लिए अति उत्तम है आपके अंदर एक नई उर्जा का शंचार होगा जिससे आपसी चल रहे बात विवाद भी शमापत होंगी जी हाँ दोस्तों विद्ध्यार्थियों को बहुत धिक वा मानसिक बोज से शुटकारा मिलता हुआ दिख रहा है आपको कोई पुरानी करने की कोशिश करें तो आपको उश में लाब होने की संभावना जादा है जी हाँ दोस्तों वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगी यह समय आपके लिए मिस्रित रूपशी फलदायक रहने वाला है आप वरिश्ट सदस्यों आज आपके उपर महरबान है आज आपको हर तरह प्षे लाव ही लाव देखने को मिल रही है कुछ पुराने कर्जों से भी आज आपको निजात मिलेगा आप प्रतिक कार में उत्सा के शाथ आगे बढ़ेंगे और आपको उश में लाव भी होगा आप अपने मन में चल रहे किसी बात को लेकर थोड़ा सा परिशान रहेगे लेकिन फिर भी आप अपने जिम्मेदारियों को बखह भी निभाएंगी जी हा दोस्तो परिबार में किसी मांगली कारिकरम की होने से परिजनों का आना जाना लगा रहेगा जी हाँ दोस्तो जिससे आपका घर से बढ़ेगा लेकिन आप अपनी भावनाव पर अंकुष बनाई रखें तो ये आपके लिए बहतर होंगी वही दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिजो समय होंगी यहाँ समय आपके मानवा प्रतिष्ठा में ब्रद्धी दिलाने वाला रहेगा आपको किसी धार्मिक कारिक्रम में शम्मिली धोने का मौका मिलेगा जी हाँ दोस्तों आप अपने कुछ नेजी पर भी जाने का मौका मिल सकता है लेकिन दोस्तों यात्रा में आज आपको थोड़ा सा सतर के रहना होगा आनजान वेक्ती से आपको ज़्यादा मेल मिल आप नहीं रखना है जी हाँ नहीं तो आपके शाद कोई धोखा हो शकता है अध्यात्म के कारिक के प्रती आपकी रूची बढ़ेगी शंतान पक्स की और से आज आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है माता पिता की बातों का पूरा मान रखेंगे और अगर आप घर से निकल रहे हैं तो माता पिता का आशिरवाद जरूर निकले इससे आपको लाब की संभावना ज्यादा रहेगी जी हाँ दोस्तों स्वास्ते के मामले में कुछ समस्या भरा रहने वाला है जी हाँ दोस्तों आपके रिबहतर होंगी घर का ही बना हुआ शुद्ध भोजन करे बाहर के खान पान से अभी आप परहिज करे जी हाँ दोस्तों आपको कोई गलत निर्ने लेने से आज के दिन बसना होगा वा कारिक शित्मी आपके उपर काम का दबाव रहेगा जिससे आप थोड़ा परिसांट रहेंगी और आपका स्वभाव भी चर्चरापन रहेगा लेकिन दोस्तों गुष्सा करने से बसना होगा शांति पुन्ट तरीके से समस्या का समाधान निकाले आपको उसका समाधान जरूर निकलेगा जी हाँ रोस्तों आपको शिग्रिता व भागुपता में कोई भी निर्णे नहीं लेना है आज के दिन जी हाँ रोस्तों आपको अपने संसकारों वा परंपराओं का जो है पाठ संतान को बढ़ाए रखना कुल मिलाकर शमे आपके लिए फलदायत रहने वाला है आपके कामकास की गती आज तेज रहेगी जी हाँ रोस्तों और आपके दामपत्ते जीवन में शल रहे अवरोद भी दूर होंगी और मधूरता भनी रहेगी किसी भूमी वा भवन से संबंधित किसी डिल को आज फाइनल कर सकती हैं कर्म धर्म के कारिक कर रहे लोग आज पूरी महनत लगंशे काम करें आपको लाब होगा राजनितिक शित्र में कारियात लोग आज किसी पद की प्राप्ति कर सकती हैं जी हां दोस्तों आज के दिन आप नौकरी में अच्छा प्रदर्शन करकी अरिकारियों का दिल जितने में काम्याव रहेंगी जी हां दोस्तों वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी यह समय व्यवशाय कर रहे लोग कोई बड़ा जोखिम उठाने से बसना होगा जी हां दोस्तों नहीं तो नुक्षान हो शकता है किसी को आज के दिन धन उधार ना दें नहीं तो धन वापश आने के संभावना बहुत कम है वह धन आपका डूर शकता है जी हाँ दोस्तों इसलिए किसी को भी धन उधार देनी से पहले दोबारा जरूर सोच बिचार कर ले कि आपके लिए बहतर होंगी जी हाँ बज़त बना कर सले शंतान यदी किसी परिक्षा को दिया था तो उनके परणाम शुब आशकती ही जी हाँ दोस्तों उनके लिए समय बहुत ही बढ़िया है बहुत ही खास समय है भागे भी अच्छा साथ दे रही है अब समय आ चुका है उपायों की जरा ध्यान प्रवक्षुनिएगा उपाय बहुत ही कारगार है बहुत ही जमतकारिक है अगर आप शचे दिल से करेंगे तो आपको जरूर लाग होगा देखी दोस्तों घर में एक तुलसी का पोधा जरूर लगाएं और रोजाना उस तुलसी के पोधे में जल चढ़ाएं सुभा के अशनान करने के बाद तामबे के लोटी में जल भर कर उश में थोड़ा सा सिंदूर डाल कर फूल डाल कर उगते जानकारिया आपको अच्छी लगी हो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और सच्चे मन से कमेंट बॉक्ष में जय मातारी जरूर लेखें धन्यवाद दिन आपका शुभ हो मंगल मैं हो